स्वागत है जी आप सबका chatorapoint की एक और नई वीडियो में।
भाई आज हम करने वाले हैं amritsari kulcha कंपैरिजन।
भाई तीन जगह से जो है ना हमने amritsari kulcha मंगवा लिया है, एक दो तीन, और जो ना रैंडमली मंगवाया है। तो देखते हैं भाई कि दिल्ली के जो है ना भाई लोकल वेंडर्स के पास amritsari kulcha मिलता है या नहीं मिलता है।
मतलब वहाँ जैसा ऑथेंटिक टेस्ट जो है यहाँ पर हमें मिलता है कि नहीं मिलता दिल्ली में।
बिल्कुल आपको जो है ना एक एक करके भाई इन तीनों की क्लोज लुक दिखाएंगे, टेस्ट करेंगे और एंड में जो है ना आपको बताएंगे भाई कि
इनका प्राइस बताएंगे और अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करेंगे कि किसको कौन से कुलचे ज़्यादा अच्छे लगे।
बिल्कुल यार। और जो है ना भाई आप बहुत अच्छे अच्छे यार हमें कमेंट करते रहते हो काफ़ी, बिल्कुल।
मगर चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल नहीं करते,
बाकी भाई फिर भी जो है ना ये है जी कुछ कमेंट जो आप लोगों के सामने आ रहे हैं, इनके कमेंट हमें काफ़ी अच्छे लगे, थैंक यू सो मच. ऐसी बढ़िया बढ़िया कमेंट जो है ना भाई करते रहना।
करते रहना।
बाकी वीडियो अच्छी लगे तो भाई वीडियो को लाइक कर देना। तो भाई सबसे पहले हम देख रहे हैं जी amritsari kulcha जो है ना हमने मंगवाया है जी Kulcha अम्बरसरिया दा। ये जो है ना भाई नाम ही हमें इतना अच्छा लगा कि हमने जो है ना इनसे ऑर्डर कर दिया।
बिल्कुल।
बाकी अब देखते हैं जी Kulcha अम्बरसरिया के अंदर हमें मिले है जी ये एक चटनी है, हाँ, और ये है जी छोले, अमूल मक्खन, और इसके अंदर होगा जी हमारा Kulcha.
चटनी है प्याज वाली, छोले, Kulcha.
तो उसकी भी लुक देख लेते हैं भाई कैसी है। काफ़ी बढ़िया लग रहा है यार बैक साइड से तो, ओ हो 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 भाई काफ़ी अच्छा है यार लुक, बहुत अच्छा क्रिस्पी है, काफ़ी हैवी लग रहा है।
अरे वाह, एकदम क्रिस्प है, बढ़िया वाला।
स्टफिंग इसके अंदर काफ़ी अच्छी हो रखी है, आपको वो भी बाद में दिखाएंगे। बाकी लुक
पहले तीनों ओपन कर लेते हैं, फिर बाद में दिखाएंगे इनर स्टफिंग।
बिल्कुल, बाकी यार लुक इसकी काफ़ी अच्छी लगी है। साथ में जी ये अमूल मक्खन, और ये क्या है जी इसमें प्याज और वो लग रही है चटनी, ठीक है जी।
ये इमली की चटनी लग रही है हरे कलर की, कुछ और ही कर रखा है इसके अंदर।
नहीं हरे रंग की इमली की चटनी नहीं है, कुछ और ही कर रखा है, लेकिन प्याज है भाई साथ में। और ये है जी हमारे छोले, छोले काफ़ी अच्छे लग रहे हैं पंकज भाई, काफ़ी अच्छे हैं यार।
छोले, छोले तो अच्छे लग रहे हैं भाई।
चलो अब इसको प्लेट में लगा लेते हैं, बाकी आपको सेकंड दिखाते हैं कि हमने कहाँ से मंगवाया है जी। और भाई सेकंड हमने मंगवाया है जी amritsari kulcha पंजाबी पराठा से।
परांठा से।
और भाई ये जो है इनके छोले हैं जी, और भाई ये क्या बात है, दो दो पीस आ गए।
ये क्या है, सिंगल सिंगल ही मंगवाया हुआ है ना हमने सबसे।
अच्छा मैंने ना एक एक्स्ट्रा रोटी भी करवाई थी पंकज इसमें, साथ में जी ये प्याज और हरी चटनी, तो मतलब वो इमली वाला जो चटनी होती है ना भाई, इमली वाले प्याज जो होते हैं वो नहीं है भाई।
अच्छा वो नहीं है।
पहले आपको दिखा देते जी amritsari kulcha इनका कैसा है, लेकिन भाई ये जो है ना Kulcha नहीं है, ये भाई तंदूरी पराठा ही समझ लो आप। बाकी देखते हैं जी प्लेट में छोले खोलने बड़ा टफ है यार।
छोले भी देख ले एक बार,
तो जी एक पॉलीथीन उतारने के बाद पता चला है कि इसके नीचे भी जो है ना इन्होंने वो भी कर रखा है भाई, तो ये बड़ा टफ है यार इसको खोलना भाई।
वो लैमिनेशन कर रखे है।
तो इसको खोल लेता हूँ एक बार, फिर आपको दिखाता हूँ। तो भाई कुछ 200 साल मेहनत करने के बाद ना आखिरकार हमने भाई इनकी थैली खोल ली है। बाकी भाई छोले गाढ़े भी बहुत हैं और छोले जो है ना भाई खुशबू भी जो है ना बहुत ही प्यारी आ रही है।
छोले गाढ़े बहुत है। मेरे को ना कुछ कुछ ये होमली टाइप लग रहा है, जैसे कोई घर से क्लाउड किचन रन कर रहा हो ना।
बिल्कुल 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 ऐसे। ये तो वैसे दौड़ से जो है ना वैसे ही बाहर हो गया पंकज, है ना।
सही में। हम्म।
चलो कोई बात नहीं है जी, ये आप देख लो एक बार लुक। और जी थर्ड हमने मंगवाया है जी द kulcha से, और ये है जी इनके छोले और भाई इमली वाली चटनी पहला है भाई जिसने दी है।
चटनी,
और अच्छा इसमें प्याज भी है क्या? हाँ है।
प्याज है।
और भाई Kulcha यार इनका काफ़ी हैवी लग रहा है भाई उठाने में तो। बाकी लुक देखते हैं कैसी है भाई, ये तो बहुत बढ़िया लग, ओ हो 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 पंकज ये निकला है भाई साहब amritsari kulcha.
वाह,
आप लेयर्स देखो यार, ओ हो हो, एक दो तीन चार, भाई काफ़ी सारी लेयर्स हैं।
लेयर्स देखो क्या बढ़िया लग रहा है। सात आठ लेयर हैं आराम से।
और अंदर स्टफिंग भी जो है ना काफ़ी हैवी लग रही है भाई।
बिल्कुल।
यार इसकी प्लेट तैयार करते हैं पहले फटाफट। तो जी अपनी प्लेट तैयार करते हैं जी। ये इमली की चटनी विद प्याज, जिसमें प्याज भाई मतलब यार कम है।
प्याज कम है,
और छोले की भाई साहब आप थिकनेस देख लो, मेरे ख्याल से अब तक के जो है ना सबसे गाढ़े छोले हैं भाई, बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं यार।
सबसे गाढ़े,
रंगत देखो इसकी कितनी प्यारी आ रही है, बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया।
और क्या खुशबू आई है भाई इसकी। और भाई इनका Kulcha देख लो यार, ये है भाई amritsari kulcha, मैं आपको बता रहा हूँ दिल खुश हो गया भाई इसको तो देख के। तो भाई तीनों प्लेटें आपको एक साथ दिखा रहे हैं यार, कमेंट करके जरूर बताना कि आपको इनमें से जो है ना किसकी लुक भाई बहुत बढ़िया लग रही है यार। ये है जी Kulcha अम्बरसरिया दा, बहुत ही कमाल की है भाई साहब।
लुक तो भाई कमाल की है भाई।
ये है जी पंजाबी परोठा, जिन्होंने भाई वो जो है ना कुछ नान टाइप का दे दिया है। बाकी जी ये है जी द कुलचास भाई साहब, इसकी अगर आप लेयरिंग देखोगे ना तो बहुत ही शानदार है यार।
द कुलचास का बहुत कमाल की है।
कमेंट करके जरूर बताना कि आपको इनमें से जो है यार किसकी लुक जो है ना बहुत शानदार लग रही है यार। और जी अब बारी है जी इनको टेस्ट करने की, और जैसे हमने ओपन किया था ना हम उसी सीक्वेंस में टेस्ट करने वाले हैं। तो इसको मैं कर देता हूँ सेंट में Kulcha अम्बरसरिया दा।
अम्बरसरिया दा
भाई नाम जो है ना रेस्टोरेंट का बहुत कमाल का है। अब ये जो भी है क्लाउड किचन है जो भी है भाई, लेकिन जो है ना लुक काफ़ी काफ़ी अच्छी लग रही है भाई बिल्कुल।
लुक वाइज क्वालिटी अच्छी लग रही है, मतलब Kulcha एकदम क्रिस्प है।
और इसके ऊपर डाल लिया जी हमने ये हमारा अमूल बटर।
अमूल बटर,
ओ हो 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 मेल्ट हो गया
और बटर सिर्फ इनमें मिला है, बटर तो इनमें भी होगा, उनमें वहाँ पे लगा लगाया आ रहा है, इसमें सेपरेट मिला है।
बिल्कुल जी। अब बारी है जी इसको टेस्ट करने की।
टेस्ट करने की।
तो भाई मैं भी अपनी पहली बाइट जो है ना तैयार करता हूँ यार। और जो है ना भाई आप देखो स्टफिंग काफ़ी अच्छी है, लेयरिंग तो यार कोई ज़्यादा नहीं है, दो या तीन लेयर्स ही हैं।
लेयरिंग ज़्यादा नहीं, मगर स्टफिंग सही है।
ये देखो दो तीन लेयर्स तो पक्का है भाई, काफ़ी अच्छी स्टफिंग है।
हम्म।
तो थोड़ा सा भाई लगाते हैं जी इसमें अमूल मक्खन, और ये जी हमारे छोले, ये लो जी। तो भाई बाइट हमारी तैयार हो गई है जी, टेस्ट करते हैं।
ओए होए यार मज़ा आ गया
बहुत बढ़िया।
भाई। इनका तो Kulcha भी बहुत स्वाद है, छोले भी बहुत कमाल के हैं, और यार जो अमूल मक्खन का भी बीच में टेस्ट आया ना वो भी बहुत कमाल का है।
और छोले बड़े कमाल के हैं, मज़ेदार।
इसका ना ज़्यादा पता नहीं चला, मतलब प्याज तो पता चला, लेकिन वो जो इमली की खटास होती है ना,
इमली की खटास नहीं इसमें, मेरे को धनिया पुदीने की चटनी का थोड़ा सा टेस्ट लगा।
हरा हरा सा कलर है इसका, इमली की खटास है भाई, लेकिन थोड़ी सी ना लाइट है।
हाँ भाई, इसमें खड़े मसालों का, अजवाइन, धनिया वगैरह का काफ़ी अच्छे फ्लेवर्स आ रहे हैं और छोले भी कमाल के हैं।
और भाई मेरा तो ना छोड़ने का मन ही नहीं कर रहा, तो एक बाइट और उसके बाद जो है ना ये पंजाबी पराठा वालों का टेस्ट करते हैं भाई।
बाकी भाई मैं तीनों ट्राई करने के बाद ओवरव्यू बताऊंगा कि मेरे को सबसे बेस्ट कौन से लगे।
बिल्कुल बिल्कुल
भाई अब ट्राई करते हैं पंजाबी परांठा, और जिसके लगी हमें परांठे ही रहे हैं।
बिल्कुल भाई। यार ये जो है ना मतलब amritsari kulcha भाई ये होता है जिसमें लेयर्स नज़र आए।
हम्म बिल्कुल।
बाकी भाई अगर आप ये वीडियो देख रहे हो पंजाबी पराठे वाले तो भाई देखो यार थोड़ी सी कमी है प्राइस में, आपको बताऊँ ना तो सबसे ज़्यादा इन्होंने ही लिया है।
अच्छा
हाँ ये ले लिए जी इनके छोले और इमली की चटनी इन्होंने दी नहीं है तो मैं प्याज रख रहा हूँ।
करें,
चलो देखो amritsari kulcha कहो तो नहीं है, लेकिन
मतलब अगर आप परांठा समझ के मंगवा रहे हो ना तो आपको अच्छा लगेगा।
हम्म टेस्ट काफ़ी अच्छा है।
हम्म
छोले जो है ना भाई साहब बिल्कुल ऐसे लग रहे हैं जैसे होममेड छोले होते हैं ना, बिल्कुल।
होमली फूड लग रहा है ये।
तो भाई इनकी जो है ना स्टफिंग जो है ना भाई इसके अंदर ठीक ठाक है, मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि ओवर है पंकज, है ना, स्टफिंग है लेकिन जो है ना मतलब उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है।
हम्म
लेकिन उनके छोले जो है ना भाई मुझे वो बहुत अच्छे लगे, एक एक दाना है, छोले काफ़ी अच्छे घुले हुए हैं। एक बाइट और लेते हैं, इससे कंपैरिजन नहीं है
कंपैरिजन नहीं है, वैसे खाना तो सही है।
लेकिन वैसे अच्छा लग रहा है, ऊपर मक्खन वगैरह काफ़ी अच्छा लगा हुआ है यार। तो जी अब बारी है जी द कुलचास को टेस्ट करने की भाई साहब, और मैं आपको बता रहा हूँ भाई साहब ये है असली amritsari kulcha यार,
मतलब सबसे ज़्यादा फ्लफी Kulcha ना यही है इसमें,
बिल्कुल। और हैवी है यार, इसका वजन जो है ना ये इस आधे का ही, मैं आपको बता रहा हूँ।
बिल्कुल हैवी है,
ये देखो भाई साहब लेयर्स देखने शुरू करो, एक दो तीन, मतलब ढेर सारी यार लेयर्स ही लेयर है भाई।
कमाल की लेयर है और अजवाइन वगैरह लगी हुई है काफ़ी अच्छी।
काफ़ी अच्छे साबुत धनिया वगैरह अजवाइन सब नज़र आ रहा है भाई। और बाइट जो है ना तैयार करते हैं जी इसकी। छोले देख लो यार कितने गाढ़े हैं भाई, ये लगा दीजिए ऊपर छोले और ये थोड़ा सा इमली और प्याज। तो जी बाइट हमारी तैयार हो गई है, अब टेस्ट करते हैं इसको। तो करें भाई टेस्ट, चलो।
हाँ।
मज़ेदार।
ओ भाई साहब मज़ा आ गया यार, क्या टेस्ट है यार। छोले कितने स्वाद है होंगे।
छोले बहुत स्वाद है और Kulcha कमाल का भाई, मज़ेदार।
Kulcha भाई साहब कमाल का है, जितना दिखने में हैवी लग रहा था ना यार, उतना ही बाइट लेने में ना भाई कोई मुश्किल नहीं लगा इसको, एकदम घुल गया भाई मुंह के अंदर।
हम्म।
इतना ज़्यादा क्रिस्पी दिख रहा है ना, और है भी हाथ लगाने में भी
काफ़ी हैवी, मतलब ये एक Kulcha आप खाओगे ना तो आपका पेट भर जाएगा।
बिल्कुल यार, हाथ लगाने में भी पता चल रहा है कि Kulcha कितना ज़्यादा क्रिस्पी है, टूट रहा है, मतलब क्रंच हो रहा है,
और मसालों के जो फ्लेवर्स वगैरह आ रहे हैं बहुत कमाल के आ रहे हैं।
बहुत कमाल का भाई। और जितना भाई क्रंची लग रहा है ना दिखने में, उतना ही खाने में बहुत मज़ेदार है, बहुत सॉफ्ट है भाई, मज़ा आ गया इसको खा के। ये देखो यार लेयर्स अलग हो रही है भाई बाइट लेने लेने में ही
ये लग रहा कुछ ऐसी चीज़ जो आप बिल्कुल ऐसे ऑथेंटिक बिल्कुल Amritisar का टेस्ट ले रहे हो।
भाई, बिल्कुल यार मज़ा आ गया भाई इसको खा के,
कमी उसके अंदर भी नहीं है अम्बरसरिया वाले के अंदर भी, मगर आप दोनों में से कंपैरिजन करें तो भाई ये ज़्यादा अच्छा लग रहा।
बिल्कुल। आई थिंक ओवरऑल बताने की ना ज़रूरत ही नहीं है भाई साहब, नंबर वन रैंक पे जो है ना आज आ गया भाई the Kulcha यार, अल्टीमेट टेस्ट है।
हम्म। The kulcha
सेकंड भाई कमी इसके अंदर भी नहीं है,
अम, क्या था Kulcha अम्बरसरिया दा,
Kulcha अम्बरसरिया ये भी बहुत कमाल का है, ये Kulcha नहीं है भाई। तो इन दोनों को जो है ना आप ट्राई करो, आपका दिल खुश हो जाएगा।
मज़ेदार।
अब आपको जो है ना फटाफट इनका प्राइस भी बता देता हूँ।
भाई Kulcha अम्बरसरिया दा आया है आलू Kulcha एक सौ बीस रुपये का, पंजाबी परांठा से आया है वन थर्टी नाइन रुपीज़ का, और द kulchas का आया है वन ज़ीरो नाइन रुपीज़ का।
बाकी दोस्तों इस वीडियो को यार यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी,
वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, नहीं पसंद आए डिसलाइक करें।
और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती है। मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
Bye bye.